नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं विनीत शर्मा आपका वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Study Sthal में। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं UPSSSC के लिए प्रैक्टिस सेट। तो हमारे जो UPSSSC PET में रीजनिंग के जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो आएंगे पाँच। तो हम चलते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित शब्दों को तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित कीजिए। यानी इन्हें क्या करना, एक व्यवस्थित करना तार्किक और अर्थपूर्ण शब्दों में। तो करेंगे कैसे, इनको हमें किस में लगाना है, इनको हमें लगाना है भैया असेंडिंग ऑर्डर में। किस में लगाना, असेंडिंग ऑर्डर यानी आरोही क्रम में। ठीक है, आरोही क्रम में लगाना है। तो इनमें सबसे छोटा कौन है, सबसे छोटा है मिलीमीटर। तो फर्स्ट ऑप्शन एक तो इसमें आ रहा है डी में और एक बी में। मिलीमीटर के बाद में जो दूसरे नंबर पे आता है, दूसरे नंबर पे आता है हमारा सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर हमें कहाँ दिख रहा है, ये रहा नंबर चार, इसमें तो है नहीं, तो ये ऑप्शन खत्म हो गया। तो हमारा ऑप्शन क्या बन के आ जाएगा, ऑप्शन डी। ये तो स्टार्ट किससे हो रहे थे, दो और तीन से, जबकि सबसे पहले नंबर पे क्या आना था, वन आना था। सबसे छोटा होता है मिलीमीटर, मिलीमीटर के बाद में सेंटीमीटर, सेंटीमीटर के बाद में डेसीमीटर, और डेकामीटर क्या होता है, सबसे बड़ा। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। <clears throat> देखो अच्छा क्वेश्चन है ये भी, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है कि कॉबलर को क्या लिख रहे हैं हम, एक सौ तीस लिख रहे हैं, और टेबल को क्या लिख रहे हैं हम, नाइन्टी थ्री। तो हमें कोड किसका बताना है, कोड बताना है अलमीरा का। तो अगर आपको इस टाइप के क्वेश्चन मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे दे दिया अल्फाबेट एक दो तीन चार पाँच और यहाँ पे है दो डिजिट दे रखी है, तो आपको यहाँ से एक पॉइंट मिलता है कि या तो ये ऐड हो सकता है, मल्टीप्लाई हो सकता है संख्याओं को। तो हमें ये करके देख लेना एक बार। तो सबसे पहले हमने लिखा टेबल, टी का हमने अपोजिट करा। टी का अपोजिट क्या होगा, टी का होता है ट्वेंटी, तो अपोजिट कितना निकल के आएगा सात। ए का कितना होता है एक, और इसका अपोजिट कितना होगा, एक का अपोजिट होगा छब्बीस। बी का कितना होता है दो, इसका अपोजिट कितना होगा पच्चीस। एल का कितना होता है बारह, इसका अपोजिट क्या होगा पंद्रह। ई का कितना होता है पांच, इसका अपोजिट कितना होगा बाईस। ऐड कर लो, दो और पाँच सात, सात और पाँच बारह, बारह और छः अठारह, अठारह सात पच्चीस, पच्चीस का पाँच कैरी कितना हुआ हमारा दो, दो और एक तीन, दो पाँच, पाँच और दो सात, और कैरी दो जोड़ के कितना आ गया हमारा नाइन्टी फाइव, जबकि क्वेश्चन में कितना कह रहा है नाइन्टी थ्री।
है 5, जबकि क्या कितना रहा है? 93, यानी कितना कम हुआ है? 2 कम हुआ है। तो 95 में से 2 जाएगा तो कितना बचेगा हमारा? 93 बचेगा, ठीक है। अब कोड हमें किसका लिखना है? अलमीरा का कोड लिखना है, A L M I R A H, यही था ना। तो ए का कितना होता है? 1, इसका अपोजिट कितना होगा? 26, ये लिख दिया 26। एल का कितना होता है? 12, 12 का अपोजिट कितना होगा? 15। एम का कितना होता है? 13, इसका अपोजिट कितना होगा? 12। आई का कितना होता है? 9, 9 का अपोजिट कितना होगा? 8, सॉरी आई का कितना होता है? 9, 9 का कितना होगा? 18। फिर आर, आर का कितना होता है? 18, 18 का अपोजिट कितना होगा? 9। फिर हुआ बचा हमारा ए, ए का कितना होगा हमारा? 26। एच का कितना होता है? 8, 8 का कितना होगा? 19। ऐड कर लो, 9 और 6 15, 15 और 9 24, 24 और 8 32, 32 और 2 34, 34 और 5 39, 39 और 6 45, 45 का 5, कैरी कितना हुआ हमारा? 4, 4 और 1 5, 5 और 2 7, 7 और 1 8, 8 और 1 9, 9 और 1 10, 10 तो 12। कितना ऐड करके आया हमारा? 125। यहां हमने क्या करा था? 2 माइनस करा था, तो यहां भी 2 माइनस करेंगे तो हमारा कितना निकल के आएगा? 123। तो 123 कौन सा आंसर है हमारा? Option D is the correct answer, ठीक है। चलते हैं प्रश्न संख्या 3 की तरफ। देखो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इसमें बहुत शानदार सा लॉजिक लगा हुआ है। ये एक हमें सीरीज दे रखी है, 80, 79 है, 75 है, 66 है, ये हमें बताना, ये हमारा 25, 25। तो यहाँ पर आएगा क्या ये बताना है हमें। देखो इसमें हो क्या रहा है, सबसे पहले लिखा हमने 80, 80 में क्या हो रहा है, एक का स्क्वायर माइनस हो रहा, 80 में से एक का स्क्वायर माइनस करके क्या आएगा? 79। फिर नंबर किसका है? 79 का। 79 में से क्या हो रहा है? 2 का स्क्वायर यानी 4 कम हो रहा है, तो कितना आएगा भैया? 75, ठीक है। 75, 75 लिख दिया। अब की बार कितने का स्क्वायर कम होगा? 3 का स्क्वायर कितना? 9। 75 में से 3 का स्क्वायर 9 कम करोगे तो कितना आ जाएगा? 66, ठीक है। फिर 66 में से अब की बार कितने का स्क्वायर कम होगा? 4 का, यानी 16। तो 66 में से 16 कम करोगे तो कितना निकल के आएगा? 50। और 50 ही क्या है हमारा आंसर, ठीक है। ये PREVIOUS YEAR QUESTION है, लास्ट ईयर जो हमारे PREVIOUS YEAR है उनमें आया हुआ क्वेश्चन है।
चलते हैं प्रश्न संख्या चार की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर चार क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर चार है, एक लड़के से परिचय कराते हुए राधा ने कहा यह मेरे पिता, तो यह मेरे कितना होगा? एक नंबर के पिता, नंबर दो इकलौते पुत्र, इसको मानेंगे नंबर तीन, का भी पुत्र नंबर चार है। तो राधा का उस लड़के की मां से क्या संबंध है? तो देखो करेंगे कैसे। सबसे पहले कह रहा है यह मेरे, मेरे कौन है? राधा, और इसका नंबर क्या है? एक। मेरे पिता यानी इसके कौन हो गए? पिता, नंबर दो। पिता के भी इकलौते पुत्र यानी इसका क्या होगा? भाई, नंबर तीन। इकलौते पुत्र का भी क्या है? पुत्र, तो ये इसके नीचे आएगा नंबर चार। और वो कह रहा है ये जो लास्ट वाला नंबर चार है उसका पूछा राधा का उस लड़के की मां से, यानी न-, नंबर चार की मां से, मां कौन होगी? तीन की पत्नी, यानी रिलेशन पूछा पत्नी का इस राधा से, तो ये कौन है इसका? पति, और ये पति की कौन है? बहन। तो राधा की, तो राधा कौन लगेगी इसकी? राधा लगेगी इसकी ननद। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी, ये है क्वेश्चन हमारा, देखो ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन को। क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे एक प्रश्न दो कथनों फर्स्ट और सेकंड के साथ दिया गया है। ये कथन या तो स्वतंत्र कारण हो सकता है या स्वतंत्र कारणों या सामान्य कारणों के प्रभाव हो सकते हैं। इनमें से एक कथन दूसरे का प्रभाव हो सकता है। दोनों कथनों को पढ़िए और निम्नलिखित में से उत्तर विकल्प इन दोनों कथनों के बीच संबंध को दर्शाता है। तो हमें बताना क्या है? बताना यह है कि इनमें एक तो कथन है और एक क्या है उसका प्रभाव है। एक कथन है और दूसरा उसका क्या है? प्रभाव है, ये बताना है। सबसे पहला कथन क्या कह रहा है? सबसे पहला कथन कह रहा है पिछले वर्ष की तुलना में युवा बेरोजगारों की संख्या में अभूतपूर्व वृद्धि हुई है। ठीक है, यानी पिछले वर्ष क्या हुआ? बेरोजगारों की संख्या में भारी वृद्धि हुई है। दूसरा कथन क्या कह रहा है हमारा? दूसरा कथन कह रहा है कि मुंशी के एक पद के लिए, यानी कोई क्लर्क का एक पद है बैंक के द्वारा जारी विज्ञापन की एवज में उम्मीदवारों की एक बड़ी संख्या में आवेदन किया गया है। यानी कोई एक बैंक में क्या निकली है, वैकेंसी निकली है क्लर्क की, तो उस पर क्या है, बहुत सारा बड़ी संख्या में आवेदन हुआ है उस विज्ञापन के लिए। तो यहां है क्या, जो हमारा कथन फर्स्ट है ये तो कह रहा है कि बेरोजगार बढ़े हैं। क्या कह रहा है ये? ये कह रहा है बेरोजगार बढ़े हैं पिछली साल।
और उसका प्रभाव क्या हुआ है, इस साल की एक बैंक में वैकेंसी निकली और बहुत सारे लोग उसके आवेदन करने के लिए वहां पहुंचे हैं। तो कथन पहला क्या है, ये तो है कथन, नंबर एक क्या है कथन, और नंबर दो क्या है इसका प्रभाव। तो देखेंगे क्वेश्चन में कि कहां पहला कथन है और सेकंड प्रभाव। कथन सेकंड एक प्रभाव है, ये तो है नहीं, कथन सेकंड एक प्रभाव है, हाँ ठीक है, लेकिन कह रहा है कथन एक इसका कारण नहीं है, गलत। पहली चीज तो ये सही कह रहा था कि कथन सेकंड एक प्रभाव है, प्रभाव है, लेकिन आगे कह रहा है लेकिन कथन एक इसका कारण नहीं है, जबकि कारण है। दूसरा देखते हैं, कथन एक इसका कारण है और कथन सेकंड इसका प्रभाव है, यानी क्या कथन एक क्या है कारण है और कथन सेकंड क्या है इसका प्रभाव है। यहां सही कह रहा है, कथन एक क्या है कारण है और कथन दो क्या है प्रभाव है, ठीक है। ऑप्शन सी और डी होंगे ही नहीं, तो इसका आंसर क्या निकल के आया हमारा, option B is the correct answer. तो दोस्तों हमारे साथ इसी तरह बने रहें। तो अब जो हमारी नेक्स्ट क्लास हुआ करेंगी, जब तक पेट का एग्जाम नहीं होता तब तक रोज हमारी per day class practice set की हुआ करेगी, ठीक है। इसी तरह दोस्तों अपना प्यार बनाए रखें, तब तक के लिए नमस्कार।